नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल indoliya g में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं आपके लिए टॉप टेन क्वेश्चन सीरीज की सीरीज नंबर सेवन। दोस्तों इसमें हम मैथ के क्वेश्चंस कराते हैं, वही क्वेश्चन कराते हैं जो किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। तो दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल क्वेश्चन है ये, हर किसी एग्जाम में जिसमें मैथ पूछा जाता है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। तो इसमें दिया हुआ है, कोई रेलगाड़ी किसी स्थिर खंभे स्टेशनरी पोल को तीन मिनट में पार करती है, वह 600 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पाँच मिनट में पार करती है, तो रेलगाड़ी की लंबाई तथा गति कितनी है। तो दोस्तों रेलगाड़ी की लंबाई तथा गति इसमें पूछा है। तो इसमें किसी स्थिर खंभे को जब रेलगाड़ी पार करेगी तो अपनी ही दूरी को पार करेगी, वह जितनी लंबी रेलगाड़ी है उतनी ही दूरी को वह पार करेगी, तो यानी कितने मिनट में, तीन मिनट में। अब कह रहा है वो 600 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को, जब किसी प्लेटफॉर्म या पुल को पार करती है रेलगाड़ी तो उस प्लेटफॉर्म या पुल की लंबाई और अपनी लंबाई दोनों को पार करना होता है, दोनों को मिलाकर दूरी जितनी होती है उतनी पार करने में समय लगता है। तो दोस्तों अब इसमें 600 मीटर पार करने में, 600 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में उसे 5 मिनट लगी और अपनी लंबाई को पार करने में तीन मिनट लगी, यानी कि 600 मीटर में दो मिनट लगेंगी उसको, 600 मीटर चलने में दो मिनट लगेंगी। तो अब दो मिनट को हम सेकंड में बदल लेते हैं, तो दो मिनट की जगह पर हम 120 रख देते हैं, 120 सेकंड। अब इसकी स्पीड आ जाएगी तो कितनी हो जाएगी जब इसको सॉल्व करेंगे हम, तो दोस्तों ये हो जाएगी पाँच मीटर प्रति सेकंड, पाँच मीटर प्रति सेकंड रेलगाड़ी की स्पीड हो जाएगी। अब इसको हम किलोमीटर प्रति घंटा में निकाल लेते हैं, तो पाँच मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटे में निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इसमें अठारह बटे पाँच का मल्टीप्लाई कर देना होगा। तो कितना हो जाएगा ये अठारह किलोमीटर प्रति घंटा, अठारह किलोमीटर प्रति घंटा इसकी स्पीड हो जाएगी। अब दोस्तों इसमें एक और चीज़ पूछी है, अब इसमें अठारह तो दो ऑप्शन है, तो अब हमको इसकी लंबाई भी निकालनी होगी ट्रेन की। तो जब अठारह किलोमीटर प्रति घंटा उसकी स्पीड है, यानी पाँच मीटर प्रति सेकंड उसकी स्पीड है, और तीन मिनट वह इतनी दूरी कवर करेगी तीन मिनट में, तो ट्रेन की लंबाई क्या हो जाएगी तीन मिनट, यानी तीन मिनट को सेकंड में बदलने के लिए साठ का मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ अस्सी हो जाएगा, एक सौ अस्सी सेकंड। तो एक सौ अस्सी सेकंड यानी ये टाइम हो गया इंटू स्पीड, स्पीड क्या है पाँच मीटर प्रति सेकंड, तो इसकी कितनी हो जाएगी ये, इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो 900 मीटर, यानी ट्रेन की लंबाई कितनी हो जाएगी 900 मीटर, और ट्रेन की स्पीड कितनी हो जाएगी 18 किलोमीटर प्रति घंटा, 18 किलोमीटर प्रति घंटा। यानी कौन सा ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा इसमें, तो ऑप्शन डी हमारा इसमें सही हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका सही आंसर। तो दोस्तों चेक करते हैं इसका आंसर। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर दिया हुआ है, 900 मीटर की ट्रेन हो गई और 18 किलोमीटर प्रति घंटा इसकी स्पीड हो गई। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। तो क्वेश्चन नंबर टू दिया हुआ है, एक व्यक्ति ए से बी तक 30 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जाता है, वह बी से ए तक 20 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से वापस लौट आता है, तो पूरी यात्रा में उसकी औसत गति कितनी है। तो दोस्तों औसत गति के लिए हम इसको दो को दो स्टेप से करेंगे, दो मेथड से करेंगे। तो आप बस देखें क्वेश्चन। तो दोस्तों इसमें 30 किलोमीटर से पहले गया, फिर गया वह वापस जो आया 20 किलोमीटर की स्पीड से। अब इन दोनों का हम एलसीएम निकाल लेंगे तो कितना हो जाएगा 60। तो ए से बी तक की दूरी कितनी हो गई 60, 60 किलोमीटर मान लेते हैं हम दूरी है। अब जब 60 किलोमीटर चलेगा 30 की स्पीड से तो कितना टाइम लगेगा 2 घंटे, और 20 की स्पीड से 60 किलोमीटर चलेगा तो कितना लगेगा 3, यानी टोटल टाइम कितना लगा 5, टोटल टाइम पाँच, पाँच घंटे लगा। और डिस्टेंस उसने कितनी कवर की, 30 की से 60 की और 20 की से 60, यानी टोटल कितनी हो गई 120, 120 किलोमीटर उसने तय किया और टोटल टाइम कितना है 5, तो 5 का डिवाइड कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा हमारा 24 किलोमीटर प्रति घंटा। टोटल स्पीड, एवरेज स्पीड का फॉर्मूला होता है total distance upon total time. अब दोस्तों इसका ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा 24। तो इसको दूसरे मेथड से चेक कर, करते हैं, पहले इसका आंसर चेक करते हैं। तो दोस्तों ऑप्शन बी इसका सही आंसर दिया हुआ। तो दूसरा मेथड है, इसका एक फॉर्मूला होता है two X Y upon X plus Y. अब दोस्तों इसमें एक्स और वाई ये अलग अलग स्पीड हैं, तो इसमें रख देंगे हम टू एक्स की जगह पर तीस और वाई की जगह पर बीस, और नीचे रखेंगे तीस प्लस बीस, ऊपर हो जाएगा बारह सौ और नीचे हो जाएगा पचास। जब इसको काटेंगे इससे तो ये हो जाएगा हमारा कितना चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो दोस्तों यही हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री दिया हुआ है उनसठ, तिरसठ, अड़सठ, सतहत्तर, चौहत्तर तथा तिहत्तर का कितना है, औसत कितना है जब प्रत्येक संख्या को तेईस से विभाजित किया जाता है। तो दोस्तों इसमें औसत पूछा और प्रत्येक संख्या को तेईस से विभाजित की, किया जाता है। तो तेईस से अभी हम विभाजित नहीं करते हैं, पहले इसका औसत निकाल लेते हैं जब हम तेईस से विभाजित कर देंगे। तो दोस्तों जब इनको ऐड करेंगे औसत निकालने के लिए इन सबको जोड़ना होगा हमको, अड़सठ प्लस सतहत्तर प्लस चौहत्तर और प्लस तिहत्तर। अब इन सब कितनी संख्या, एक दो तीन चार पाँच छः, छः संख्या है। अब इन सबको जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा चार सौ चौदह बटे छः। जब इसको इससे काटेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्सटी नाइन। अब दोस्तों सिक्सटी नाइन इसका औसत आ गया। अब इसको विभाजित कर देते हैं हम कितने से, तेईस से। जब तेईस से काटेंगे तो ये कितना हो जाएगा तीन, तो तीन हमारा सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों चेक करते हैं इसका आंसर, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर दिया हुआ है। दोस्तों आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। तो क्वेश्चन नंबर फोर दिया हुआ है, वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जो 460, 991 तथा 553 को विभाजित करती है? तो प्रत्येक मामले में 26 शेष रहता है। तो दोस्तों 26 शेष रहता है तो हमको इनका एचसीएफ निकाल लेना है। पहले 26 इनमें से माइनस करना है, तो 460 में से 26 को घटाना है और नौ सौ चार सौ इक्यानवे से 26 को घटाना है और 553 में से 26 को घटाना है। तो दोस्तों कितना बचेगा यहाँ पर, ये बचेगा हमारा 434 और यहाँ पर हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये बचेगा हमारा कितना 465 और यहाँ पर कितना बचेगा 7 और 2 5, यानी कि 527। जब दोस्तों अब इन ये जो संख्या दी हुई है इनका हमको एचसीएफ निकालना है। तो एचसीएफ कैसे निकालते हैं, जो नज़दीक का अंतर होता है उनको हम निकाल लेते हैं। तो इनके बीच कितना अंतर है, तो इनके बीच है 31 का अंतर, और 31 से इन सबको डिवाइड करके देख लें, सभी में डिवाइड चला जाएगा। तो दोस्तों 31 ही हमारा एचसीएफ हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 31। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा 31। तो चेक करते हैं इसका आंसर। तो दोस्तों 31 इसका सही आंसर दिया हुआ है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की ओर। तो क्वेश्चन नंबर 5 दिया हुआ है, यदि x अनुपात y अनुपात z बराबर एक अनुपात दो अनुपात तीन है तथा x square plus y square plus z square बराबर दो सौ चौबीस है, तो x plus y plus z का मान कितना है। तो दोस्तों ये जो एक्स वाई जेड का अनुपात है इनको हम यहाँ पर पुट कर देते हैं। जब यहाँ पर पुट कर देंगे, x की जगह पर एक पुट कर देंगे तो एक हो जाएगा, और y की जगह पर दो पुट करेंगे तो दो का स्क्वायर यानी चार, और z की जगह पर तीन पुट करेंगे तो तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ। तो इन सबको ऐड करेंगे हम तो कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा हमारा चौदह, और चौदह बराबर किसके हो जाएगा दो सौ चौबीस के। जब इसको काटेंगे तो ये हो जाएगा सोलह। अब यहाँ पर ये सभी संख्या स्क्वायर में, तो ये जो सोलह गुना आया है तो इस सोलह का हम रूट कर देंगे तो इसका रूट हो जाएगा चार, यानी चार गुना मानेंगे। अब इनको जब हम पूछा गया x plus y plus z, अब इनको हम ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा एक प्लस दो प्लस तीन, यानी कितना हो गया ये छः। अब छः का चार में गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा ये चौबीस, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा चौबीस। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन चेक करते हैं इसको। तो इसका सही आंसर दिया हुआ है चौबीस। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया हुआ है ए का छब्बीस परसेंट बराबर आठ सौ बत्तीस है, ए के इकतीस परसेंट का मान कितना है। तो तो ए का छब्बीस परसेंट बराबर आठ सौ बत्तीस हो गया। अब दोस्तों ए का मान निकाल लेंगे हम, तो ए का मान कितना हो जाएगा आठ सौ बत्तीस गुणा सौ बटे छब्बीस। जब छब्बीस से इसको काटेंगे तो ये चला जाएगा बत्तीस बार, यानी बत्तीस सौ ए का मान आ गया। ए का मान क्या आ गया बत्तीस सौ। अब दोस्तों बत्तीस सौ का क्या निकालना है हमको, इकतीस परसेंट, यानी इकतीस बट्टे सौ कर देंगे तो दो जीरो से ये कट जाएगा, और जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे इकतीस गुणा बत्तीस करेंगे तो नौ सौ बानवे इसका सही आंसर आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों चेक करते हैं इसका आंसर। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर दिया हुआ है। पहले ए का मान निकाल लेना है, फिर ए के मान को हमको उसका इकतीस परसेंट निकाल लेना है। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन दिया हुआ है, ये ए तथा बी का औसत छत्तीस है। ए तथा बी का औसत कितना दिया हुआ है, छत्तीस है। ए तथा बी का औसत छत्तीस है और बी तथा सी का औसत बयालीस है। बी तथा सी का औसत कितना है, बयालीस है। अब दोस्तों सी तथा ए के बीच कितना अंतर है, तो सी तथा ए के बीच अंतर पूछा है, तो हमको ए, तो दोस्तों ए प्लस बी का मान क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का मान हो जाएगा हमारा बहत्तर और बी प्लस सी का मान कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा चौरासी। और दोस्तों इनको हम सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, तो जब इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो बी से तो बी कैंसिल हो जाएगा, तो ए माइनस सी बराबर कितना हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व। अब इसमें पूछा क्या है, सी तथा ए का अंतर, तो सी में से ए घटाना है, तो यहाँ पर साइन चेंज हो जाएगा, यानी कि ट्वेल्व बचेगा, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा इसका, इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ट्वेल्व, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों चेक करते हैं इसका आंसर, तो ऑप्शन ट्वेल्व इसका सही आंसर दिया हुआ है, ऑप्शन सी। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। तो क्वेश्चन नंबर एट दिया हुआ है, किसी षटभुज की भुजा चार सेंटीमीटर है, किसी वर्ग की भुजा चार रूट दो सेंटीमीटर है, उनके क्षेत्रफल का अनुपात कितना है। तो दोस्तों षटभुज का जो फॉर्मूला होता है area of hexagon, area of hexagon, तो हेक्सागोन का एरिया क्या होता है, इसको नोट कर लें आप, three root three upon two A square, three root three upon two A square, ये हमारा हेक्सागोन का एरिया होता है। तो दोस्तों हेक्सागोन का एरिया हम निकालते हैं, इसका साइड दी हुई है चार, जो ए, ए जो है इसमें वो साइड दी हुई है, तो दोस्तों three root three upon two into four into four हो जाएगा, तो टू से ये टू कैंसिल, और यहाँ पर कितना हो जाएगा ये twenty four root three. Hexagon का फॉर्मूला, हेक्सागोन का आंसर कितना हो जाएगा दोस्तों, जो एरिया निकालना है क्षेत्रफल हेक्सागोन का, वो चौबीस रूट तीन आ गया। अब हमको वर्ग का भी एरिया निकालना है, तो दोस्तों वर्ग का एरिया निकालते हैं, इसको पहले एक साइड में लिख लेते हैं हेक्सागोन के एरिया को। तो दोस्तों जो हेक्सागोन का एरिया है वो कितना आ गया हमारा चौबीस रूट तीन। अब वर्ग का निकालेंगे तो वर्ग का क्या होता है, भुजा का स्क्वायर यानी ए स्क्वायर, तो ए कितनी दी हुई है फोर रूट टू, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो दोस्तों ये हो जाएगा थर्टी टू। अब उनके क्षेत्रफल का अनुपात पूछा है, तो इसमें दोस्तों अनुपात पूछा है यानी कि पहले हेक्सागोन को लिखते हैं, हेक्सागोन का एरिया, फिर स्क्वायर का एरिया। अब इनको आठ से कैंसिल कर देते हैं, तो आठ से काटेंगे तो ये थ्री रूट थ्री हो जाएगा और ये यहाँ पर फोर, यानी ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों चेक करते हैं इसका आंसर, तो ये इसका आंसर दिया हुआ है three root three ratio four. तो दोस्तों जो हेक्सागोन है उसका एरिया आप नोट कर लें, three root three upon two A square, ये इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर नाइन दिया हुआ है, यदि लाभ विक्रय मूल्य का बीस परसेंट है तो ला, लाभ लागत मूल्य का कितना प्रतिशत है। तो दोस्तों लाभ जो है वो विक्रय मूल्य का बीस परसेंट है, तो बीस परसेंट को हम क्या लिख सकते हैं, एक बट्टे पाँच। अब यानी कि विक्रय मूल्य पाँच हो गया और लाभ उस पर एक है, तो जब पाँच रुपये में कोई चीज़ बेची और एक रुपये का लाभ हुआ तो हमको लागत मूल्य क्या हो जाएगा, यानी पाँच में से एक घटा देंगे तो चार की चीज़ होगी, जब तो पाँच में बेचेंगे और एक का लाभ हो जाएगा। अब दोस्तों जो लाभ है वो एक है और लागत मूल्य कितना है चार। अब इनका प्रतिशत पूछा तो सौ का मल्टीप्लाई कर देंगे, जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा कितना पच्चीस परसेंट, यानी पच्चीस परसेंट इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा पच्चीस परसेंट। तो, तो चेक करते हैं इसका आंसर। तो दोस्तों ऑप्शन सी इसका सही आंसर दिया हुआ पच्चीस परसेंट। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर टेन दिया हुआ है, स्टूडियो ए के पांच टेक्नीशियन किसी कार्य को तीस दिनों में कर सकते हैं, स्टूडियो बी के आठ टेक्नीशियन उसी कार्य को पंद्रह दिनों में कर सकते हैं। स्टूडियो ए के एक टेक्नीशियन और स्टूडियो बी के एक टेक्नीशियन मिलकर किसी कार्य को कितने दिनों में कर सकते हैं। तो दोस्तों जो ए स्टूडियो के टेक्नीशियन है वो पांच टेक्नीशियन तीस दिनों में करते हैं, यानी टोटल काम उन्होंने कितना किया होगा पाँच गुणा तीस, यानी कि कितना हो गया ये डेढ़ सौ काम। और बी स्टूडियो के कितने आठ लोग हैं और कितने दिन काम कर रहे हैं पंद्रह दिन, तो कितना काम कर देंगे एक सौ बीस। तो टोटल का मान लेते हैं हम छः सौ, इन दोनों का एलसीएम कितना हो जाए छः सौ। तो एक दिन में ये कितना करेंगे, तो एक दिन में ये चार करेंगे और ये पाँच करेंगे, तो छः सौ काम करने में एक एक ने एक टेक्नीशियन को और एक स्टूडियो को कितना लगेगा, यानी एक टेक्नीशियन चार काम करेगा और ए वाले का और बी वाले का एक करेगा पाँच, यानी कि नौ काम करेंगे। अब इनको जब सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा दो सौ बट्टे तीन, दो से काट दें, तीन से काट देंगे तो दोस्तों दो सौ बट्टे तीन इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो चेक करते हैं इसका आंसर, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर दिया हुआ है। तो दोस्तों ये थे आज के टॉप टेन क्वेश्चंस। तो आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you, all the best.